Hello friends, welcome to my YouTube channel English with Maya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड हमारी जो क्लासेस हैं काफ़ी दिन से बंद चल रही हैं, थोड़ी सी कुछ पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से। सो, चलिए आज से हम लोग क्लासेस को कंटिन्यू करेंगे। आज से हम लोग english literature की क्लास को कंटिन्यू करेंगे, जिसमें william shakespeare के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। और ये क्लास जो आपके एग्ज़ाम जैसे कि DSSSB, UP TGT PGT जो कमिंग एग्ज़ाम है, जो आने वाले हैं आपके 2 से 3 महीनों के अंदर आपके इनके एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उनकी प्रैक्टिस हम लोग अच्छे से करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखिए, William Shakespeare was born in, William Shakespeare का जन्म कब हुआ था? तो आपको पता ही है जो william shakespeare का जन्म था वो था उनका 1564 में, 1564 में उनका जन्म हुआ था। और ये क्वेश्चन कब पूछा गया था? पीजीटी 2004 में पूछा गया था और पीजीटी 2009 में भी पूछा गया था। ठीक है, तो ये इसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है। देख लेते हैं यहाँ पे next question, William Shakespeare was born on, William Shakespeare का जन्म मतलब कब हुआ था? ठीक है, अब इसमें सिर्फ डेट दी, मतलब इसमें सन दिया गया तो इसमें डेट भी दी गई है। तो इनका जन्म आपका फ्रेंड कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था 23 अप्रैल 1564 को। कब हुआ था? 23 अप्रैल 1564 को। और इनका अगर बेप्टाइजेशन पूछा जाए, देखिए अगला क्वेश्चन भी यही है, ओके। तो William Shakespeare was baptise on, तो william shakespeare का जो बेप्टाइजेशन हुआ था तो वो हुआ था इनका 26 अप्रैल 1564, मतलब कि जन्म के 3 दिन बाद। ए, पहले के ज़माने में क्या होता था, जन्म के 3 दिन बाद उनका बेप्टाइजेशन किया जाता था। मतलब जैसे अपने लोगों में जैसे हम लोग छठी करते हैं 6 डेज में, तो यहाँ पे इनके यहाँ 3 दिन के बाद इनका होता था। ओके, तो इनका राइट ऑप्शन बन जाएगा डी, 26 अप्रैल 1564 में। देख लेते हैं next one, William Shakespeare died on, William Shakespeare की मृत्यु कब हुई थी? तो आपको बता दें उनकी डेट बिल्कुल सेम थी 23 अप्रैल को, लेकिन सन क्या था? 1616 में। 23 अप्रैल 1616 में william shakespeare की क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। देख लेते हैं फिर नेक्स्ट वन क्वेश्चन को, Shakespeare was buried in the church of Holy Trinity Stratford upon Avon, although his monument was erected in.
है ना। जो shakespeare, अ, जब बरीड किए गए थे कहाँ, स्ट्रेटफोर्ड अपॉन एवन के होली ट्रिनिटी चर्च में उनको बरीड किया गया था। यद्यपि the monument was erected in Westminster Abbey, Globe Theatre, New Place या फिर नन, तो वो था वेस्टमिनिस्टर अबे। ओके, देख लेते हैं next one, shakespeare birth place in, shakespeare का जो बर्थ प्लेस था वो क्या, क्या था? Stratford upon Avon, Stratford upon, Shakespeare, Stratford church, Westminster Abbey या फिर स्ट्रेटफोर्ड अपान ऑन एवन। तो यहाँ पे अपान माना जाता है फ्रेंड, क्योंकि ये बड़ा कंफ्यूजन क्वेश्चन है, क्योंकि ये, अ, काफ़ी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो कहीं में ऑन दिया है कहीं में अपॉन, लेकिन जो हमारा, अ, मतलब कि बोर्ड है, आयोग है, वो उन्होंने माना है Stratford upon Avon. So right option आपको बन जाएगा A. Shakespeare was born in Stratford on Avon, but what country is the town in. देखिए इसमें दिया गया है ना ऑन एवन, तो ये क्वेश्चन पूछा गया है पीजीटी 2002 में, ठीक है। तो इसमें दिया गया है कि shakespeare बा-, पैदा हुए थे स्ट्रेटफोर्ड ऑन एवन में, but what country is town in, वो कंट्री किस मतलब कि, ए, किस शहर में थी, ससेक्स, नॉरफॉक, डरहम या फिर वारविकशायर, तो वो थी वारविकशायर में। ओके, देख लेते हैं next one, Shakespeare parents were, Shakespeare के पेरेंट्स का क्या नाम था या कौन थे? तो आपको बता दें John Shakespeare and Mary Arden, John Shakespeare and Mary Arden इनके माता पिता थे, ठीक। जॉन shakespeare के पिता और मैरी अर्डन इनकी माता का नाम था। देख लेते हैं next one, what was the business of John Shakespeare. John Shakespeare का बिजनेस क्या था? A glover and whittier, leather work by trade या फिर लैंड मर्चेंट या फिर रन ए ट्रेड मिल या फिर नन ऑफ दिस। तो फ्रेंड आपको बता दें जब जॉन shakespeare की बात कही जाएगी तो आप समझ जाइएगा कि इनके पिताजी की बात हो रही है william shakespeare के, तो उनका बिजनेस की बात कही गई है, तो उनका बिजनेस था एक लेदर वर्क का इनका बिजनेस था, है ना, जिनको में ये क्या करते थे, व्यापार करते थे बाय ट्रेड। देख लेते हैं next one, Shakespeare was probably educated at, Shakespeare पहले कहाँ पढ़े थे? King's New School in Stratford Grammar School या फिर, या फिर किंग जॉर्ज स्कूल या फिर मैं सेंट मैरी स्कूल या फिर Saint Thomas a Becket school. तो आपको पता है फ्रेंड इसका राइट ऑप्शन ए बन जाएगा। ओके, देख लेते हैं next one, Shakespeare's wife Anne Hathaway was 8 years older him, she belong to, मतलब जो shakespeare की वाइफ थी अन हाथवे उनका नाम था, और वो shakespeare से 8 साल की मतलब 8 साल की वो बड़ी थी। सी बिलोंग टू, वो किससे बिलोंग करती थी? न्यू जर्सी से, सोट्री से, वेस्टमिनिस्टर से या फिर स्ट्रेटफोर्ड अपान एवंस। तो वो बिलोंग करती थी सोट्री से। किससे बिलोंग करती थी? सोट्री से। तो ये क्वेश्चन आप याद रख लीजिए क्योंकि काफ़ी डीपली क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं, तो आप बिल्कुल ये सारे क्वेश्चन आपको रट ही लेना है, ओके, कहीं भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। एट द एज ऑफ 18, अठारह साल के, अठारह साल के shakespeare मैरिड, shakespeare की स-, शादी हो गई थी छब्बीस ईयर, मतलब twenty six years old Anne Hathaway, मतलब कि अठारह साल के shakespeare थे और छब्बीस साल के अन हाथवे थे। तो the constitutory court of the diocese of Worcester issued a marriage licence. तब मतलब कि कब ये मैरिज लाइसेंस उनको मिला? छब्बीस नवंबर पंद्रह सौ बयासी में, या फिर सत-, अट्ठाईस नवंबर पंद्रह सौ बयासी, या फिर उनतीस नवंबर पंद्रह सौ बयासी, या फिर सत्ताईस नवंबर पंद्रह सौ बयासी में। तो अ, इनका जो लाइसेंस था, मैरिज लाइसेंस, वो मिला था इनको सत्ताईस नवंबर पंद्रह सौ बयासी में। ओके, तो ये भी डेट आप अच्छे से याद रख लेंगे। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। Six month after the marriage, मतलब कि अनाथवे के छः महीने बाद gave birth to a daughter named. तो छः महीने के स-, मैं, मतलब कि शादी के छः महीने के बाद अन हाथवे ने एक डॉटर का जन्म दिया, वो उसका क्या नाम था और कब जन्म दिया? ठीक है, तो उसका नाम था सुसना। क्या नाम था? सुसना। और उसका बैप्टाइजेशन हुआ था छब्बीस मई पंद्रह सौ तिरासी, मतलब कि तेईस मई पंद्रह सौ तिरासी को उसको जन्म दिया था। और उसका बैप्टाइजेशन कब हुआ था? छब्बीस मई उन-, पंद्रह सौ तिरासी में। ठीक है, क्योंकि तीन दिन बाद बैप्टाइजेशन होता था। Shakespeare first child was, Shakespeare के पहले चाइल्ड का नाम क्या था? तो आपको पता है पहला चाइल्ड उनका क्या था? डॉटर थी सुसना नाम की। Okay, so right option C बन जाएगा। देख लेते हैं next one. Shakespeare twin son, Shakespeare के मतलब कि दो जुड़वा बच्चे हुए थे। ठीक है, एक मतलब कि क्या था, एक तो डॉटर थी, वर बैप्टाइज टू फरवरी पंद्रह सौ पचासी में, मतलब उसका बैप्टाइजेशन हुआ था दोनों का दो फरवरी पंद्रह सौ पचासी में। तो वो कौन, उनका मतलब नाम क्या क्या था? तो फ्रेंड उनका नाम था hamlet एंड जूडिथ। पहला क्या था? hamlet था, दूसरा क्या डॉटर क्या थी? जूडिथ। मतलब उनका एक पहला बेटा था और दूसरी बेटी थी। ठीक है, अ, दोनों का ही मतलब ट्विंस जुड़वा बच्चे पैदा हुए थे, जिनका बैप्टाइजेशन दो फरवरी पंद्रह सौ पचासी में हुआ था। देख लेते हैं next question. Hamlet Shakespeare's is a character in a BBC comedy, uh, drama series. ठीक है, जो hamlet shakespeare का जो एक कैरेक्टर था बीबीसी कॉमेडी ड्रामा में, उसे वो कौन सी सीरीज थी? ब्लैक क्रो की, hamlet the crow, upstart crow या फिर क्रो द रेवन। तो वो थी अप स्टार्ट क्रो, ये ड्रामा सीरीज थी, BBC comedy drama series upstart crow. So right option C बन जाएगा।
देख लेते हैं next one question. It is believed that Shakespeare was found guilty of deer poaching in the garden of. It is believed that Shakespeare was found guilty, guilty of deer poaching in the garden of. Okay, तो वो थे थॉमस लूसी। किसने बिलीव किया था? थॉमस लूसी ने। देख लेते हैं यहाँ पे next question. Shakespeare was caught poaching of the deer in the Charlotte Park whose owner was. So William Herbert थे कि रॉबर्ट ग्रीन थे, थॉमस लूसी थे या फिर थॉमस थोरपे थे? तो वो थे Thomas Lucy. Shakespeare was caught poaching of the deer in the Charlotte Park whose owner, उसके ऑनर थे थॉमस लूसी। ओके, देख लेते हैं next one question. What was the reason of Shakespeare's leaving Stratford? Stratford में shakespeare के रहने का क्या कारण था? तो he was caught stealing a deer from Thomas Lucy's park, है ना। वो कहाँ पकड़े गए थे? थॉमस लूसी पार्क में, मतलब एक डियर को चुराते हुए, मतलब एक हिरन को चुराते हुए पकड़े गए थे, तो इसीलिए उनका स्ट्रैटफोर्ड में रहने का यही कारण था। सो राइट ऑप्शन ए बन जाएगा। देख लेते हैं next one. Which of the following author has narrated deer poaching tale about Shakespeare in his work? हाँ, सो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बन जाता है A, Nicholas Rowe in some account of life of mister William Shakespeare. ठीक है फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा सा, अ, जो प्रिंटिंग है थोड़ी कम सही है, सो म-, हम बोल रहे हैं आप समझ लीजिए। ठीक है, सो राइट ऑप्शन बन जाता है निकोलस राव, मतलब in some account of the life of mister William Shakespeare, ये इनका राइट ऑप्शन ए बन जाएगा। देख लेते हैं next, which author reported that Shakespeare had been country school master, है ना। कौन से ऐसे ऑथर थे जो रिपोर्ट, रिपोर्टेड की मतलब कि रिपोर्ट किया था किसको, Shakespeare had been country school master के रूप में। सो वो थे जॉन ऑब्रे। कौन थे? जॉन ऑब्रे। कब? 1626 से 1657 के बीच में इनका मतलब वर्क पीरियड माना जाता है। तो तभी इन्होंने यही ऑथर थे जो कि shakespeare को रिपोर्ट किए थे, Shakespeare had been country school master. देख लेते हैं next one, Shakespeare left his home village for London in, मतलब shakespeare ने अपना होम विलेज छोड़ दिया था, किसके? लंदन में चले गए थे, लंदन के लिए रवाना हो गए थे। वो कब था? वो था 1587, मतलब 1587 में। ठीक है, ये डेट आपको अच्छे से याद कर लेने हैं। ठीक है, कभी भी पूछ सकता है ऐसे प्रकार के क्वेश्चंस। रीचिंग लंदन इन 1587, जब 1587 shakespeare, अ, लंदन में पहुँचे तो उन्होंने क्या ज्वाइन किया था? बर्बेज कंपनी ऑफ एक्टर्स या फिर job in school, group of institutes या फिर नन ऑफ दिस। तो फ्रेंड्स उन्होंने, ए, क्या ज्वाइन किया था? बर्बेज कंपनी ऑफ एक्टर, एक एक्टर कंपनी ऑफ एक एक्टर की कंपनी थी क्या, बर्बेज नाम की, उसी में उन्होंने ज्वाइन किया था। कब? 1587 में जब वो लंदन पहुँचे थे।
देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑन अगस्त 11 1596, मतलब कि ग्यारह अगस्त पंद्रह सौ छियानवे, one of Shakespeare children died at the age of 11। पंद्रह सौ छियानवे में उनका एक बच्चा क्या हुआ था, मतलब कि उसकी डेथ हो, हो गई थी, मर चुका था ग्यारह साल के एज में। तो वो कौन सा था? hamlet था, जूडिथ, सुसना या फिर नन। तो वो उनका बेटा था, सन था, जिनके एक ही बेटा था hamlet नाम का, वो क्या हो गया था, वो उन, उसकी मृत्यु हो गई थी ग्यारह साल की एज में, मतलब कि पंद्रह सौ छियानवे में, ग्यारह अगस्त पंद्रह सौ छियानवे में। ठीक है, देख लेते हैं next one, between what time period did William Shakespeare begin a successful career in London as an actor. मतलब कि william shakespeare के जो सक्सेसफुल, अ, कैरियर था लंदन में, ठीक है, एक्टर के रूप में, तो वो कौन से टाइम पीरियड में था? बिटवीन पंद्रह सौ पचासी से बानवे या फिर पंद्रह सौ उन्यासी से तिरासी या फिर उन्यासी सत्तासी या फिर अस्सी से इक्यानवे। तो वो इनका टाइम पीरियड माना जाता है पंद्रह सौ पचासी से पंद्रह सौ बानवे के बीच का टाइम पीरियड माना जाता है william shakespeare के सक्सेसफुल कैरियर का लंदन में। ओके, तो ये डेट आप याद रखेंगे। देख लेते हैं next question, which period of Shakespeare career life is, uh, referred lost years by scholars. कौन सा ऐसा पीरियड था? ओके, तो वो इनका जो पीरियड था बिटवीन पंद्रह सौ अस्सी से बानवे या फिर पंद्रह सौ बयासी से बानवे या फिर पंद्रह सौ नब्बे से बानवे या फिर पंद्रह सौ पचासी या नब्बे बानवे के बीच में, तो इनका वो टाइम पीरियड माना जाता है पंद्रह सौ पचासी से बानवे के बीच में। ओके, देख लेते हैं next question, which play bore Shakespeare's name the author first time. अ, जो shakespeare का जो, ए, मतलब कि एक प्ले उन्होंने लिखा था फर्स्ट टाइम, पहली बार जब प्ले लिखा था तो वो कौन सा प्ले था? अ, love, love's labour lost, Titus Andronicus या फिर मर्चेंट ऑफ वेनिस या फिर, अ, कोरियोलानस। तो आपको पता है फ्रेंड, उसका नाम था लव्स लेबर लॉस्ट। कौन सा प्ले था? लव्स लेबर लॉस्ट नाम का प्ले पहली बार उन्होंने परफॉर्म किया था या फिर लिखा था। When did Shakespeare write his plays? अ, जो shakespeare अपने प्ले लिखे थे वो किस सेंचुरी के बीच में लिखे थे? तो फ्रेंड्स आपको पता है फिफ्टीन एंड सिक्सटीन सेंचुरी के उन्होंने बीच में लिखे थे, वो सॉरी फिफ्टीन एंड सिक्सटीन नहीं, सिक्सटीन एंड सेवनटीन सेंचुरी के बीच में माने जाते हैं। ठीक है, किसके? सेवनटीन एंड सिक्सटीन एंड सेवनटीन सेंचुरी के बीच में उन्होंने प्ले अपने लिखे थे। देख लेते हैं next one, what was the theatre in London that Shakespeare's associated with. जो लंदन के थिएटर थे उससे क्या shakespeare किससे रिलेटेड थे, मतलब किससे एसोसिएटेड थे? द वर्ल्ड से, द सर्कल, द ब्रिटेन या फिर द ग्लोब। तो वहाँ के जो थिएटर थे लंदन के, वो द ग्लोब थिएटर से वो क्या थे, एसोसिएटेड थे। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को।
देखिए, which one of the following theatre companies, uh, uses owned by Shakespeare, uh, where his masterpiece were first performed. ये पीजीटी देखो 2005 का क्वेश्चन है, मतलब इसमें ये पूछा गया है कि shakespeare ने अकेले कम-, कंपनी थिएटर में, मतलब कि कौन सा कंपनी थिएटर इनको फॉलो करता है जो मास्टरपीस पहला परफॉर्म था, इनका जो मास्टरपीस के नाम से जाना जाता है, तो वो वुडन वो था कि ग्लोब था कि रोज था या फिर कर्टन था। तो वो थिएटर का नाम था लंदन में ग्लोब थिएटर, जो कि मास्टरपीस परफॉर्म के नाम से, मतलब फर्स्ट परफॉर्म किया था मास्टरपीस जो कि हुआ था, ठीक है, तो वो माना जाता है ग्लोब थिएटर। तो ये थे फ्रेंड आपके टॉप 30 क्वेश्चन william shakespeare के। देखिए इजी से मतलब कि हा-, हार्ड लेवल तक के जितने भी क्वेश्चंस हैं, ए, ए, shakespeare के जितने भी डीप क्वेश्चंस हैं, बाकी इजी क्वेश्चंस हैं, सारे आपको मिलेंगे, क्योंकि ये काफ़ी कम से कम 300 या 400 की सीरीज चलेगी आपके shakespeare के क्वेश्चंस को। तो आप ज़रूर पढ़िएगा, आपके एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चंस लिए गए हैं, आपके एग्ज़ाम में मोस्ट हेल्पफुल रहेंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास को अब हम लोग ओवर करेंगे। ओवर करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you so much.